नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं CineMahaul और मैं AjayBrahmatmaj. आज मैं आपको पृथ्वीराज के निर्देशक डॉ. चंद्रप्रकाश द्विवेदी के बारे में बताऊंगा। उनके बारे में थोड़ी विस्तार से बातें होंगी ताकि आप उनकी पृष्ठभूमि समझ सकें, उनकी साधना समझ सकें और उनकी इस फिल्म को समझ सकें। बात आगे करूं इसके पहले मैं चाहूँगा कि आप CineMahaul को Subscribe कर लें अगर अभी तक नहीं किया है तो, और अगर किया है तो दोस्तों के साथ शेयर करें, इसके बारे में बताएं। हमें जल्दी से जल्दी 6000 पहुंचना है। और Buy Me A Coffee link पर जाकर मेरे लिए कॉफ़ी खरीदें, मेरे साथ रहें, उसके डिटेल नीचे दिए गए हैं और आप वहां जाके यह काम कर सकते हैं। तो मैं बात कर रहा हूं डॉ. चंद्रप्रकाश द्विवेदी की। डॉ. चंद्रप्रकाश द्विवेदी की फिल्म पृथ्वीराज 3 जून को आ रही है। 9 मई को इसका ट्रेलर रिलीज हुआ है और ट्रेलर रिलीज होने के बाद से इस फिल्म की लगातार चर्चा हो रही है। कुछ लोग बहुत तारीफ़ कर रहे हैं, कुछ आलोचना कर रहे हैं, कुछ मीम निकाल रहे हैं, लेकिन ये है कि यह फिल्म चर्चा में है। इस फिल्म के चर्चा में आने की सबसे बड़ी वजह यह है कि एक तो यह Akshay Kumar की फिल्म है, दूसरे इसे YashRajFilms प्रस्तुत कर रहा है, क्योंकि डॉ. चंद्रप्रकाश द्विवेदी तो 2003 से फिल्में बना रहे हैं और अभी तक उन्होंने 3 फिल्में निर्देशित की हैं, लेकिन किसी भी फिल्म की ऐसी चर्चा नहीं हुई थी। डॉ. चंद्रप्रकाश द्विवेदी के बारे में मैं प्रमाणिक तौर पर और थोड़े भरोसे के साथ इसलिए बात कर सकता हूं कि मेरा उनके साथ एसोसिएशन काफ़ी लंबा रहा है। आप में से शायद कुछ लोग जानते हों कि उनके प्रथम धारावाहिक चाणक्य का मैं मीडिया संयोजक था। यह मुलाकात एक अचानक सी मुलाकात थी। दरअसल उन्हें अपने इस धारावाहिक में सिकंदर का भाषण अनुवाद करवाना था। उन्हें ऐसी भाषा में अनुवाद चाहिए था जो उनके संवादों की भाषा से मिल सके। मुझे यह काम दिनेश शाकुल ने सौंपा। दिनेश शाकुल उन दिनों भाषांतर नाम की संस्था चलाते थे जो विभिन्न भाषाओं में ट्रांसलेशन का काम करता था। इसके अलावा वे चाणक्य में चंद्रगुप्त की भूमिका भी निभा रहे थे। तो उनके जरिए यह काम मुझे मिला और जब यह काम मुझे दिया गया और मैंने इसे पूरा कर लिया तो मैंने दिनेश से कहा कि मैं आता हूँ चर्चगेट, मैं आपको यह काम दे दूँगा।
तो उन्होंने मुझे सलाह दी कि तुम अंधेरी वेस्ट में रहते हो, पश्चिम में, और उनका दफ्तर अंधेरी पूर्व में है, क्यों न तुम वहाँ जा कर के दे आओ। यह वह ज़माना था जब फैक्स नहीं हुआ करता था, जब ईमेल तो हुआ ही नहीं करता था। तो मैं चला गया, मिलने गया। संयोग से डॉक्टर द्विवेदी ऑफिस में थे, उन्होंने मेरा अनुवाद लिया और तत्काल पढ़ लिया। यह एक बहुत अच्छी आदत है उनकी। उनके पास कोई भी सामग्री आप भेजो तो वे तत्काल उसे पढ़ते हैं या मौका मिलते ही सबसे पहले पढ़ते हैं और फिर अपनी प्रतिक्रिया भी देते हैं। पढ़ने के साथ उनके चेहरे पर मुस्कुराहट आई। उन्होंने बातें आगे की, पूछा मुझसे कि क्या करता हूँ मैं, मुंबई में कब से हूँ मैं। मैंने अपनी सारी जानकारियाँ दी जिसके बारे में फिर कभी विस्तार से आपको बताऊंगा। बात ये हुई कि उन्होंने कहा क्यों नहीं आप हमारे साथ जुड़ जाते हैं। मैंने पूछा हाँ किस हैसियत से? तो उन्होंने बताया कि आप बताएं। फिर मैंने कहा देखिए मेरी सीमा ये है कि मैं सिर्फ मीडिया के बारे में जानता हूँ, लिखना पढ़ना जानता हूँ, मीडिया में कुछ लोगों से परिचय है मेरा। तो उन्होंने कहा ठीक है। उन दिनों उसे पीआरओ कहा जाता था, आज भी उसे पीआरओ ही कहा जाता है, लेकिन मुझे यह शब्द पसंद नहीं था, इसलिए मैंने कहा कि मैं अपना नाम मीडिया संयोजक के तौर पे दूंगा, मैं मीडिया कोऑर्डिनेटर रहूंगा आपका। और उन्होंने ये बात मान ली और इसके साथ हमारा जुड़ाव हुआ। चाणक्य के बारे में आप सभी जानते हैं, चाणक्य कितना चर्चित धारावाहिक रहा और वहाँ से हमारा संपर्क लगातार मजबूत होता चला गया। हालांकि उसके बाद मैंने उनके साथ कुछ ज़्यादा काम नहीं किया, लेकिन हमारा एसोसिएशन बना रहा, हमारा मिलना जुलना बनता रहा, हमारी बातें होती रहीं, हमारी बहसें होती रहीं और वैचारिक रूप से हम दोनों अलग-अलग पंथ के हैं, अलग-अलग मार्ग के हैं, लेकिन हमारी दोस्ती में इससे कोई दरार नहीं आई। और यही वजह है कि उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे से जारी वह दोस्ती आज 2022 तक में जारी है। इसलिए मैं कभी-कभी कहता हूँ कि डॉक्टर द्विवेदी के संघर्ष को मैं 30 सालों से जानता हूँ। जी हाँ, बहुत करीब से जानता हूँ मैं। उसमें कुछ बातें आपको बताई जा सकती हैं, कुछ बातें नहीं बताई जा सकती हैं। तो अगर आपके सवाल इस वीडियो के बाद आएंगे तो मैं उसके बारे में बातें करूंगा। तो उनका यह धारावाहिक चाणक्य दूरदर्शन पर उन्नीस सौ इक्यानवे और बानवे के बीच में आया था। कुछ विवादों की वजह से यह धारावाहिक बंद करना पड़ा और यह अपने ध्येय के अनुसार पूरे एपिसोड पूरा नहीं कर सका था। लेकिन ऐसा बताते हैं कि उसके बाद यह धारावाहिक पूरे विश्व में देखा गया और शायद ही कोई ऐसा साल जाता हो जब यह धारावाहिक किसी न किसी चैनल पर, दुनिया के किसी न किसी चैनल पर प्रसारित न हो रहा हो। डॉक्टर चंद्रप्रकाश द्विवेदी के आरंभिक पहचान इसी धारावाहिक से बनी।
और आज भी इस धारावाहिक को लोग याद करते हैं क्योंकि इसे लिखा भी उन्होंने था, निर्देशित भी उन्होंने किया था और मुख्य किरदार चाणक्य की भूमिका भी उन्होंने निभाई थी। इसके बाद वे लगातार काम करते रहे और उन्होंने बाद में दो ऐतिहासिक धारावाहिक या कह लें कि मिथकीय धारावाहिक निर्देशित किए, एक और महाभारत और मृत्युंजय। इसमें मृत्युंजय पहले आया था जो कर्ण के जीवन पर केंद्रित था और यह उन्नीस सौ पंचानवे में प्रसारित हुआ था। इसके बाद उन्नीस सौ संतानवे में एक और महाभारत आया था, लेकिन एक और महाभारत को दर्शकों ने बहुत पसंद नहीं किया था, इसलिए यह धारावाहिक कुछ एक कड़ियों के बाद बंद कर देना पड़ा। फिर डॉक्टर द्विवेदी अपने फिल्म के निर्माण में लग गए और वहाँ से इनकी कोशिशें जारी हुई, क्योंकि मुख्य उद्देश्य उनका फिल्मों में काम करना था, फिल्म निर्देशित करना था। फिल्म को लेकर लगातार बातें होती रहीं और फिर इसमें ओसवाल इंडस्ट्रीज़ के लोग शामिल हुए। उन्होंने कंपनी बनाई थी, वे फिल्म निर्माण में आना चाहते थे। उन्होंने डॉक्टर द्विवेदी को पिंजर के लिए अनुबंधित किया। पिंजर जो अमृता प्रीतम के उपन्यास पर आधारित फिल्म है, यह फिल्म 2003 में आई थी। इस फिल्म की काफ़ी चर्चा हुई, कुछ विवाद भी हुए। माना गया कि यह फिल्म दक्षिणपंथी मिजाज को लेकर चलती है, लेकिन मैं जानता हूं और उस समय मेरी योजना थी कि पिंजर की मेकिंग पर मैं एक किताब लिखूंगा, लेकिन संभव वह संभव नहीं हो सका। पिंजर की मेकिंग के दौरान मैं जानता था अमृता प्रीतम जिस तरीके से राजी हुई थी और उन्होंने साफ मना किया था कि मैं स्क्रिप्ट नहीं पढ़ूंगी, मुझे पूरा विश्वास है आपके काम पर। और पिंजर अमृता प्रीतम के उपन्यास का फिल्मांकन था। हाँ, कुछ सिनेमाई लिबर्टी जरूर ली थी डॉक्टर चंद्रप्रकाश द्विवेदी ने।